अजय आलोक साहब बीजेपी से हमारे साथ हैं। आलोक साहब, वो जो न्यूयॉर्क टाइम्स की पूरी रिपोर्ट है उसमें ये ये व्यक्ति नेविल रॉय सिंघम, इसकी पूरी पृष्ठभूमि जो है वो भी दी गई है और ये पता लगता है कि ये व्यक्ति खुद कम्युनिस्ट विचारधारा का व्यक्ति है, ये चाइना में ही रहता है, शंघाई में रहता है। इसकी अपनी एक टेक कंपनी थी जिसके जिसको बेचकर इसके पास अरबों रुपया आया और ये एक किस्म से कम्युनिस्ट विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए, या आप कह सकते हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए कई देशों के अंदर फंडिंग करता है और उसमें भारत भी है। लेकिन सवाल यह है कि हमें तो यह बात 2021 से मालूम है, तो आज न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क टाइम्स इस बात को कह रहा है, उससे क्या इसकी गंभीरता और बढ़ जाती है? हमें तो जो कार्रवाई करनी थी पहले ही कर लेनी चाहिए थी।
नहीं, न्यूयॉर्क टाइम्स इसलिए रेलेवेंट हो जाता है सौरभ जी क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स हमारे विपक्ष को बहुत पसंद है। आप देखिए, arvind kejriwal हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो, न्यूयॉर्क टाइम्स में एक न्यूज़ छपता है तो ये लोग parliament से लेकर सड़क पे लगते हैं चिल्लाने। arvind kejriwal बोलते हैं कि कितना छपवाना मुश्किल है न्यूयॉर्क टाइम्स में। कांग्रेस पार्टी चिल्लाने लगती है कि देखिए प्रधानमंत्री के बारे में क्या लिखा न्यूयॉर्क टाइम्स ने, देखिए क्या बोला। तो इसलिए न्यूयॉर्क टाइम्स का रेलेवेंस बढ़ता है क्योंकि विपक्ष इस पर भरोसा करता है। देखिए, ये नेविल रॉय सिंघम जो है ये टेक जायंट है, मल्टी बिलियनर हैं और ये गवर्नमेंट ऑफ चाइना का एक फ्रंट है, क्योंकि इनके ज़्यादातर काम धाम जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट के ही होते हैं और चाइनीज़ गवर्नमेंट को ही एक फ्रंट बन के ये पूरे विश्व में काम करते हैं। ऐसा नहीं कि भारत तक लिमिटेड है। 2021 में आपको याद होगा कि इस न्यूज़ क्लिक पे जब ईडी का सर्वे हुआ, उसके चार महीने के बाद इनकम टैक्स का भी सर्वे हुआ, तो थर्टी एट पॉइंट अड़तीस उनचालीस करोड़ रुपए की फंडिंग की बात आई। जब फंडिंग ट्रेस की गई तो ये सिंघम साहब तक फंडिंग पहुंची, तो सब समझ में आ गया कि चाइनीज़ गवर्नमेंट की फंडिंग हो रही है। दिक्कत क्या है कि उस समय भी न्यूज़ क्लिक के समर्थन में कांग्रेस पार्टी और उनका पूरा इकोसिस्टम बाहर आ गया था कि मीडिया का गला दबाया जा रहा है, लोकतंत्र की हत्या हो रही है, उसी पैटर्न में जिस तरह से बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के समय हुआ था। ये लोग कांग्रेस पार्टी हिंदुस्तान में उसको इंजीनियर करवाती है, मंशा होता है चाइनीज का, फंडिंग आती है सिंघम से, ये पैटर्न है ये, उसका एग्जीक्यूशन का काम कांग्रेस और उसके इकोसिस्टम को दिया जाता है। तो आज यही सवाल उठाया गया है और ये गंभीर प्रश्न है, क्योंकि आप ये देखिए कि 1962 चाइना वॉर के हारने के बाद 69 में हमने चाइनीज़ को करारा जवाब दिया था और जवाब दे सकते थे, रोक दिया गया कि और कुछ नहीं करना है। उसके बाद से जो एक अनसेड अंडरस्टैंडिंग बन गई कि 1969 से लेकर 2018 तक चाइना से हमारी 17 तक इनफैक्ट चाइना से हमारी कभी कोई बॉर्डर स्कर्मिशेस नहीं हुई, बॉर्डर पे हमेशा सामान्य हालत रहे, सबसे कम सैनिक रहे। इतना इतना तक हुआ कि हमने कभी अपने बॉर्डर्स को डेवलप ही नहीं किया, अपने बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को जो आज हम कर चुके हैं। क्यों? ये एक अनसेड अंडरस्टैंडिंग थी कि भाई चाइना में वो इंटरफेयर नहीं करना है, जैसा करता है करने दो। और बदले में मैं इसलिए कहता हूँ लेजिटिमेटली कि कांग्रेस पार्टी को इससे बेनिफिट होता था मॉनिटरीली। इसमें तो प्रूफ है ना कि राजीव गांधी, आप बताइए किसी पॉलिटिकल पार्टी हमारे देश की नहीं विश्व की किसी पॉलिटिकल पार्टी का नाम बता दीजिए जिसको दूसरे देश की पॉलिटिकल पार्टी या दूसरे देश का गवर्नमेंट फंड देता हो, ऐसा कोई पार्टी आपको नजर आएगा? ये सिर्फ हमारी कांग्रेस पार्टी है। राजीव गांधी फाउंडेशन और कांग्रेस पार्टी को चाइनीज गवर्नमेंट से चंदा मिला, ऑन रिकॉर्ड है।
और इसीलिए इसी को देखते हुए एफसीआरए का लाइसेंस कैंसिल किया हमारी सरकार ने। भाई जो जाकिर नायक से भी चंदा मिला इनको, अब जाकिर नायक को पैसा कहाँ से आया? ये सब तो ऑन रिकॉर्ड है ना, ये सब तो हम बना के बोल नहीं रहे, इन्होंने एडमिट भी किया कि हमने लिया है।
जी
तो ये बाकायदा एक बहुत खतरनाक नेक्सस है कि आप इस ढंग से ऑपरेट कर रहे हैं और आप सत्ता में आज नहीं है तो आपको
नहीं, अच्छा ठीक है, नहीं अजय सिंह, मेरा सवाल ये भी था, मेरा सवाल मेरा सवाल दरअसल यहां से आ रहा है कि जिस जिस न्यूज़ वेबसाइट का या जिस न्यूज़ जिस जिस मीडिया संस्थान का नाम इसमें लिया गया न्यूज़ क्लिक, वो तो आज भी काम कर रही है। और दूसरा, आज parliament के अंदर निशिकांत दुबे जी ने कई इंडिविजुअल्स के नाम भी लिए जो न्यूज़ क्लिक के, के फोरम से काम करते हैं या न्यूज़ क्लिक के न्यूज़ क्लिक के साथ जुड़े हुए हैं। वो सभी लोग कभी ना कभी मेन स्ट्रीम मीडिया का भी हिस्सा थे और ये सब जानते हैं कि वो सब लोग जो हैं कहीं ना कहीं आपकी सरकार के खिलाफ लिखते हैं। हर मीडिया हर संस्थान की, मीडिया ही क्यों, किसी भी किसी भी संस्थान की कहीं ना कहीं से तो फंडिंग होती है, उसमें इन्वेस्टर्स होते हैं। तो आज ये सवाल उठाया जा रहा है कि चूंकि उसके पीछे ये एक शख्स है जो कि कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रेरित लगता है, तो क्या उन सबके क्रेडेंशियल्स के ऊपर सवाल उठाए जाएंगे?
नहीं नहीं, सबके क्रेडेंशियल्स पे कोई सवाल नहीं उठा रहा है। लोकतंत्र में सरकारों के खिलाफ लिखना अपराध नहीं होता है, ये हम जानते हैं। क्या आप हमारी क्रिटिसिज्म नहीं करते हैं? क्या आप मणिपुर मुद्दे पे आपने सरकार को क्रिटिसाइज नहीं किया? सबने किया है, तो वो तो part of the partial of the job है। अगर जर्नलिस्ट क्रिटिसाइज नहीं करेगा तो क्या करेगा? लेकिन एक एजेंडा के तहत क्रिटिसिज्म करना और एक नेचुरल क्रिटिसिज्म करना, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। जब आप एक सरकार का नैरेटिव खराब करने की कोशिश करते हैं तब आपको एक फ्रंट चाहिए होता है, तो न्यूज़ क्लिक का उसका इस्तेमाल किया गया। जब आपको यूनिवर्सिटी लेवल, माइक्रो लेवल से लेकर मैक्रो लेवल तक जाना होता है तब आप जेएनयू जैसे संस्थानों का इस्तेमाल करते हैं, आप अरुंधति राय जैसे लोगों का इस्तेमाल करते हैं, आप उन जैसे जर्नलिस्ट, लेफ्टिस्ट, लिबरल्स का इस्तेमाल करते हैं जो लेखनी लिखते रहते हैं कि इंडिया में कैसे आइडियोलॉजिकल चेंज हो रहा है, कैसे आइडियोलॉजिकल चेंज हो रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स कोई हमारा सगा नहीं है, वो बीजेपी की आइडियोलॉजी वाली गवर्नमेंट को तो लोकतांत्रिक गवर्नमेंट तक नहीं कहते New York times. New York times कहता है कि right wing government in India headed by a right winger Narendra Modi, उसके ये लैंग्वेज होते हैं। तो न्यूयॉर्क टाइम्स कोई हमारा सगा वाला नहीं है, लेकिन चूंकि न्यूयॉर्क टाइम्स कभी भी चाइना को सपोर्ट नहीं कर सकता है और न्यूयॉर्क टाइम्स हमेशा इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म चाइना पे करते रहता है, उस इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के थ्रू ये सामने बात आई और न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिख दिया। क्योंकि देखिए, अमेरिकन मीडिया चाहे कुछ भी हो, वो चाइना को टॉलरेट नहीं करेगा। वो हमारे यहाँ हमारे देश में जैसे विरले विरले लोग हैं कि उनको चाइना में सद्भावना दिख दिख जाती है, वैसे अमेरिका में कोई भी विपक्षी दल हो उनको चाइना में सद्भावना नहीं दिखती है, लेकिन हमारे देश में लोगों को चाइना में सद्भावना भी दिखती है और इसीलिए चाइना इतना आगे बढ़ा क्योंकि उसमें सद्भावना है। जब ऐसे ऐसे विचार पॉलिटिकल पार्टी के नेताओं के होंगे तो देश में इस तरह से विक्टिमतारी शक्तियों को तो बढ़ावा मिलना ही है। ये अड़तीस करोड़ फंडिंग की तो टिप ऑफ द आइसबर्ग है, मैं कह रहा हूँ। अभी इसकी डिटेल इन्वेस्टिगेशन और अभी डी करेगी, इनकम टैक्स देख ही रही है। ऐसे ऐसे न्यूज़ क्लिक जैसे पता नहीं कितने फ्रंट आपको मिलेंगे, ये हजारों करोड़ में जाएगा।
जी, मामला बहुत गंभीर है और आपने कहा कि इसके आगे बहुत तहकीकात होनी चाहिए, इसकी तह तक पहुंचना चाहिए, हम भी उम्मीद करते हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।